हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे 21 दिसंबर के पेपर वन का क्वेश्चन, ठीक है। Child development is divided into which of the following domains. तो ये हमने पीसीएसई से याद किया है, फिजिकल, कॉग्निटिव, सोशल और इमोशनल। तो देखिए फिजिकल, कॉग्निटिव, सोशल, इमोशनल किसमें है, ठीक है। साइकोलॉजिकल याद नहीं किया था, स्पिरिचुअल भी याद नहीं किया था, ये साइकोलॉजिकल नहीं था, फिजियोलॉजी भी नहीं था, ठीक है। तो एक इमोशनल को इसमें नहीं दिया हुआ है, लेकिन फिजिकल, कॉग्निटिव, मोटर और सोशल इसमें दिया हुआ है, ठीक है। शारीरिक, संज्ञानात्मक, गामक और सामाजिक। सेकेंड देखिए, which of the following principle PLE होगा states that development proceeds directionally from head to toe. तो हेड टू टो किसमें होता है? हेड टू टो किसमें होता है? सेफेलोकॉडल में होता है, ठीक है। ये आप इंग्लिश में देखेंगे तो आपको ज्यादा अच्छे से क्लियर होगा, हिंदी में आप कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। ऐसे आप हिंदी में क्वेश्चन देख लीजिए, पर हिंदी में ये आपको उतना समझ में नहीं आएगा। राघव जब शिशु था तब उसे माता-पिता के स्नेह से वंचित रहना पड़ा। बाल्यावस्था के आगे के चरण में उसे बहुत संवेदनशील अध्यापक मिले, फिर भी उसे लोगों पर विश्वास करने में परेशानी होती है। वह जोखिम लेने का साहस नहीं दिखा पाता। राघव के विषय में विकास का कौन सा मुद्दा एकदम स्पष्ट रूप से वर्णित है? तो बचपन में अगर किसी को कुछ ज्यादा परेशानी, गंभीर रूप से परेशानी हुई है तो वो बाद में जो है उसका रहता है असर, ठीक है। इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं आरंभिक और बाद के अनुभवों का मुद्दा, मतलब अर्ली लेटर एक्सपीरियंस इशू। अगर बचपन में दिक्कत होगा तो वो बाद में उसका असर होगा, ठीक है। बाकी ऑप्शन को समझ लीजिए। कॉन्टिन्यूटी, डिसकॉन्टिन्यूटी, मतलब कुछ लोग मानते हैं कि ये कंटिन्यू चलता है और कुछ इसको स्टेज में मानते हैं, ठीक है। प्रकृति पालन, पालन पोषण जो है वो इन्वायरमेंट के अंदर आता है, प्रकृति जो गुण हमें माँ बाप से मिला है, ठीक है। और ये यूनिफॉर्मिटी और इंडिविजुअलिटी इस इशू, यूनिफॉर्मिटी क्या होता है? हर तरह का एक जैसा नहीं हो सकता, हर इंसान अलग अलग होता है, ठीक है। इसमें कह रहा है एक रूप, एक रूप से नहीं हो सकेगा। लेकिन ये जो ये बात कही गई है कि बचपन में जो उसका हुआ था उसका असर वो बाद में भी रह गया, तो इसको कहते हैं आरंभिक बाद के अनुभवों का अनुभव, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, वह खेल जो बच्चों को दूसरे के विचारों, विश्वासों और भावनाओं को समझने में सहायक होता है क्या कहलाता है? तो यह है कल्पनाशीलता वाला खेल, make believe play. Make believe play, ठीक है। मेक बिलीव प्ले क्या होता है? कोई चोर बना, कोई पुलिस बना, इस तरह से खेलता है, ठीक है। कोई चोर बन गया, कोई पुलिस बन गया। लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक नैतिक सिद्धांत में, कोहलबर्ग के सिद्धांत में नैतिक तर्कना के किस चरण पर छात्र मान लेते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति के लिए नियम एक समान प्रकार से लागू किए जाने चाहिए और प्रत्येक व्यक्ति का निजी कर्तव्य है कि वे इसका पालन करें। मतलब रूल्स आर रूल, किसमें कहा जाता है? Rules are rules. तो अच्छा लड़का अच्छी लड़की में क्या क्या होता है? अच्छा लड़का अच्छी लड़की में मतलब प्रशंसा पाने के लिए काम करता है, दंड से बचने के लिए काम करता है। ये इंस्ट्रूमेंटल टिट फॉर टैट है, ये है रूल्स आर रूल्स, ठीक है। सामाजिक क्रम को बनाए रखने का अभिविन्यास। छठा देखिए, अगर लंबे मगर कम चौड़े ग्लास में नींबू पानी के स्तर की ओर इशारा करते हुए सारा अपनी बहन को चिढ़ाती है कि उनके पिताजी ने उसे ज्यादा नींबू पानी दिया है। उसकी बहन किसी भी तरह की प्रतिक्रिया नहीं देती है क्योंकि उसने अपने पिता को उसके ग्लास से सारा के ग्लास में नींबू पानी डालते हुए देखा है। वह जानती है कि दोनों ग्लासों में नींबू पानी की मात्रा समान है। इस संदर्भ में सारा क्या प्रदर्शित करती है? सारा केंद्रीकरण प्रदर्शित करती है, जबकि उसकी बहन को पता है उसकी बहन क्या प्रदर्शित कर रही है, विकेंद्रीकरण। अगर उसकी बहन का पूछेगा कि उसकी बहन क्या प्रदर्शित कर रही है तो विकेंद्रीकरण, लेकिन सारा केंद्रीकरण, सेंट्रेशन का गुण है उसके अंदर, वो विकेंद्रीकरण नहीं कर पा रही है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, पियाजे के अनुसार विकास के किस काल में बालक वस्तुओं के लिए प्रतीकों का इस्तेमाल करने लगते हैं और तार्किक मानसिक समझ विकसित होने लगती है, उभरने लगती है। देखो क्या कह रहा है, अब वो प्रतीक का इस्तेमाल करने लगा, मतलब सिंबॉलिक थॉट उसके अंदर आ गया, ठीक है, उसके अंदर सिंबॉलिक थॉट आ गया है, लेकिन अभी पूरी तरह से तार्किक मानसिक समझ अभी उभरना ही शुरू हुआ है, पूरी तरह से वो नहीं कर पा रहा है, मतलब प्री ऑपरेशनल में है, ठीक है। सिंबॉलिक थॉट तो प्री ऑपरेशनल में आ ही जाता है, पूरी तरह से अगर तार्किक आ जाता समझ तो वो ऑपरेशनल में कंक्रीट में चला जाता, कंक्रीट के प्रति कर पाता, लेकिन अभी उभरना शुरू हुआ है और सिंबल को जो है वो पहचान लेता है कब, प्री ऑपरेशनल में, तो ये प्री ऑपरेशनल होगा, ठीक है। अमन एक पहेली के टुकड़ों को ठीक से लगाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वह सही जगह पर सही हिस्सों को फिट करने के लिए संघर्ष करता है। कैसे, क्या, क्यों के रूप में उसकी माँ उसे संकेत प्रदान करती है। तो संकेत अगर माँ प्रदान करे या टीचर करे तो उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं पाड़, स्कैफोल्डिंग, ठीक है।
नाइन देखिए, वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार सहायक खोज किसमें सहाय किसमें सहायक है? सहायक खोज, सहायक खोज को इंग्लिश में कहते हैं डिस्कवरी, असिस्टेड डिस्कवरी। बताइए, तो आप पहले देखिए इसमें पुनर्बलन जो है ये वाइगोत्स्की से रिलेटेड है ही नहीं, ये सब ऑप्शन ही वाइगोत्स्की से रिलेटेड नहीं है, सिर्फ ये ऑप्शन ही आपका वाइगोत्स्की से रिलेटेड है, ठीक है। Cognitive cognitive conflict, pairing of stimulus response और रीइंफोर्समेंट, ये सब वाइगोत्स्की से रिलेटेड नहीं है, सिर्फ पीयर कोलेबोरेशन जो है वही वाइगोत्स्की से रिलेटेड है, ठीक है। दस नंबर देखिए, हावर्ड गार्डनर के बहुआयामी बुद्धि के सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से किसका प्रयोग दृष्टिगत जगत को सही तरह से अनुभव करने की योग्यता और अपने आरंभिक अनुभवों के परिवर्तन लाने की योग्यता होती है? बताइए। दस नंबर, स्थानिक बुद्धि, ठीक है, इसको इंग्लिश में कहते हैं स्पेशल इंटेलिजेंस। इसमें स्पेशल इंटेलिजेंस में क्या है, वो जगह देख करके बता देगा उस जगह में कितना जगह में क्या आएगा नहीं आएगा, मतलब इसको स्पेस का पूरा जानकारी रहेगा, ठीक है। जो बॉडली काइनेस्थेटिक होता है उसको क्या होता है, उसको अपने बॉडी पार्ट्स पे पूरा कंट्रोल होता है, इसमें बॉडी पार्ट्स पे कंट्रोल होता है। ये मैथ और लॉजिक में अच्छा होता है और ये इंट्रा पर्सनल जो है वो खुद को समझने में अच्छा होगा, ठीक है। जगह को देख के जो बता देगा वो स्थानिक बुद्धि। ग्यारह नंबर देखिए, हेतल घर में गुजराती बोलती है और इस भाषा को पढ़ने और लिखने में उसका प्रवाह है। उसके विद्यालय में निर्देश का माध्यम हिंदी है, वह यह भाषा नहीं जानती है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार इस स्थिति में विद्यालय को क्या करना चाहिए? हेतल को विद्यालय में सिर्फ हिंदी बोलने के लिए कहना चाहिए? नहीं, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग मातृभाषा को सम्मान देते हैं। बहुभाषावाद की संस्कृति सृजित करने के लिए सभी बच्चों को एक दूसरे की मातृभाषा का सम्मान करना चाहिए, ठीक है। मातृभाषा का हमेशा सम्मान होगा, जिस ऑप्शन में मातृभाषा का सम्मान होगा वही ऑप्शन ठीक होगा। जेंडर, जेंडर क्या है? जन्म के समय निर्धारित होता है, आनुवांशिक विशेषताओं द्वारा पूर्व निर्धारित होता है, सामाजिक संरचनाओं द्वारा आरोपित होता है। बस एक बात याद रखना है कि जेंडर क्या है, एक सोशल कंस्ट्रक्ट है, ठीक है। जेंडर जेंडर एक सोशल कंस्ट्रक्ट है। अध्यापक के द्वारा आकलन और मूल्यांकन के विविध तरीकों का इस्तेमाल किया जाना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। तरह तरह का तरीका अपनाना चाहिए असेसमेंट के लिए। मूल्यांकन का उद्देश्य अच्छा निष्पादन करने वाले विद्यार्थियों को शेष कक्षा से पृथक करना, ऐसा नहीं है पृथक करने के लिए नहीं है मूल्यांकन किया जाता है, मूल्यांकन किया जाता है कमी का पता लगाने के लिए, ठीक है। तो ए सही और बी गलत है, ए सही है और आर गलत है।
निम्नलिखित में से क्या प्रगतिशील कक्षा की विशेषता नहीं है? नहीं पूछा है। बच्चों की सक्रिय रूप से सहभागिता ये एक अच्छी चीज है, लचीला समूह गठन भी अच्छी है, गतिशील अध्यापक भी अच्छा अच्छी बात है। दंड और पुरस्कार जो है ये प्रगतिशील कक्षा में नहीं होता है, ठीक है, नहीं पूछा है तो यही ऑप्शन आंसर सही है। राशि ने बच्चों की अवधारणाओं के प्रति समझ का आकलन करने के लिए एक नई विधि का प्रयोग किया। उसने बच्चों से कहा कि वे एक उत्तर के लिए जितना संभव हो अधिक से अधिक प्रश्न बनाए। शिक्षण अधिगम का यह उपागम क्या है? यह बाल केंद्रित है, पाठ्य पुस्तक केंद्रित नहीं है, उपदेशात्मक भी नहीं है और कंठस्थीकरण भी नहीं है। बच्चे को जब मौका दिया जा रहा है तो बाल केंद्रित है, ठीक है। एक समावेशी कक्षा में सहयोगात्मक प्रणाली और सहयोजक अधिगम को अत्यधिक हतोत्साहित करना चाहिए नहीं, ये तो अच्छी चीज है ना, पॉजिटिव बात है। सक्रियता से प्रोत्साहित करना चाहिए। रूढ़िबद्ध धारणाओं का निर्माण करती है ऐसा नहीं है, अधिगम प्रतिफलों के लिए काम करती है ऐसा भी नहीं है, सक्रियता से प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। अध्यापक को अपनी कक्षा में सुविधा वंचित वर्ग से आने वाले बच्चों के लिए क्या करना चाहिए? विद्यालय से बाहर अतिरिक्त मदद लेने के लिए कहना चाहिए, विद्यार्थियों के लिए विशेष अनुभाग बनाने चाहिए, योग्यता आधारित समूह बनाने चाहिए, सहयोगात्मक समूह बनाने चाहिए जो अधिगम के संवर्धन के लिए समूह विविधता का इस्तेमाल कर सके। एक विद्यार्थी जिसे एडीएचडी है को समावेशित करने के लिए कौन सी कक्षा प्रभावशाली है? उच्च संरचना कक्षा जहां मुख्यतः शिक्षण मौखिक अनुदेश केवल मुंह से बोल के टीचिंग किया जाता है। कक्षा जहां लचीली समय सारणी और बैठने की व्यवस्था और विद्यार्थी अपनी रुचि के अनुसार स्वयं काम करते हैं। ये एक इंक्लूसिव एजुकेशन का गुण है, ठीक है। कक्षा जहां विद्यार्थी पूरे समय निर्धारित सीट पर बैठते हैं, कक्षा जहां अध्यापक उच्च चिंतन स्तरीय कार्य जटिल, तीनों ही आंसर निगेटिव है, ठीक है। <clears throat> केवल दो नंबर ही पॉजिटिव है। 19 देखिए, एक नवीन परिस्थिति में दूसरों की तुलना में अधिक अपसारी चिंतन करने वाला व्यक्ति करने वाले व्यक्ति की बुद्धि का वर्गीकरण। अपसारी चिंतन करने वाला क्या हुआ? उसको सृजनात्मक बुद्धि है, ठीक है, सृजनात्मक बुद्धि। वह छात्र जिन्हें पठन वैफल्य है उनमें मुख्यतः किसमें दिक्कत आती है? डिसलेक्सिया है, ठीक है। डिसलेक्सिया को किसमें दिक्कत होगा? रीडिंग एंड राइटिंग में। डिसलेक्सिया वाले को रीडिंग एंड राइटिंग में दिक्कत होगा।
21 देखिए, बच्चे के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? बच्चे वैज्ञानिक शोधकर्ता बनने के लिए पैदा होते हैं, बच्चे पर्यावरण के सक्रिय अन्वेषक हैं, बच्चे वयस्कों की तरह सोचते हैं सिर्फ उनसे कम नहीं, बच्चे कम नहीं सोचते हैं, उतना ही सोचते हैं, सिर्फ क्वालिटी में अंतर होता है, क्वांटिटी में अंतर नहीं होता है। बच्चे सामाजिक अंतक्रिया द्वारा अपने परिवेश से अर्थ सृजित करने के लिए पैदा होते हैं। तो तीसरा जो है वो निगेटिव है, ठीक है, तो तीसरा को हटा दीजिए, तीसरा को हटा के पहला दूसरा चौथा आंसर हो जाएगा। विद्यार्थियों के काम में त्रुटियों के विश्लेषण का मुख्य उद्देश्य क्या है? त्रुटियों का विश्लेषण क्या क्यों किया जाता है बताइए। विद्यार्थियों को श्रेणीबद्ध करना, रैंकिंग करना, पृथक्करण करना, ये सब गलत चीज है। बच्चों की सोच चिंतन को समझना, बच्चों के सोच और चिंतन को समझने के लिए ऐसा किया जाता है, ठीक है। विद्यार्थियों को किसी भी तरह की गलती करने के लिए फटकारना, विद्यार्थी को फटकारना नहीं चाहिए। विद्यालय में आप अध्यापकों की क्षमता की तुलना करना, ऐसा भी नहीं करना है, ठीक है। बच्चों की सोच चिंतन को समझना। 23 देखिए, अधिगम किसके द्वारा प्रभावित होता है? मनोवैज्ञानिक कारकों से, सामाजिक सांस्कृतिक कारकों से, विद्यालय संबंधित कारकों से, अध्यापक संबंधित कारकों से। चारों ही बिल्कुल सही बात है, ठीक है। 24 देखिए, कक्षा में विद्यार्थियों को त्योहारों को मनाने के अपने अनुभवों को साझा करने के अवसर देना, उसके आधार पर सूचना निर्मित करने को बढ़ावा देना किसका उदाहरण है बताइए? व्यवहारवाद का है, प्रत्यक्ष निर्देशन का है, पाठ्य पुस्तक आधारित अध्यापन है, नहीं, सामाजिक संरचनावाद है। 25 का आंसर करिए। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 सुझाती है कि कक्षा अधिगम को पाठ्य पुस्तकों तक सीमित करने के बजाय अधिगम और शिक्षा तथ्यों और ज्ञान के कंठस्थीकरण पर आधारित होना चाहिए। कंठस्थीकरण प्रत्येक तीन माह के बाद विद्यार्थियों की विषय वस्तु को बढ़ाना चाहिए, नहीं, विषय वस्तु को तो घटाने की बात कर रहा है 2020, ठीक है। खोजबीन और समालोचनात्मक चिंतन के विकास पर केंद्रित होना चाहिए। खोजबीन और समालोचनात्मक चिंतन के विकास पर केंद्रित होना चाहिए। परीक्षाओं के लिए सीखने पर केंद्रित होना चाहिए, परीक्षा के लिए नहीं पढ़ाया जाता है, ठीक है, पढ़ाने के लिए पढ़ाया जाता है। स्मृति विषयक युक्ति कौन सी है? देखिए ये आपको इंग्लिश में समझ में आएगा। निमोनिक्स। निमोनिक क्या होता है? जैसे हम लोग पियाजे का स्टेज याद करते हैं ना, some people can't focus, some people can't focus से याद करते हैं। जैसे प्लेनेट का नाम याद करते हैं कैसे, my very efficient mother just serve us noodles. तो ये जो बनाते हैं ना निमोनिक्स, उसी को कहते हैं, ये जो बनाते हैं इसी को कहते हैं निमोनिक्स, ठीक है। तो a technique that helps in remembering.
यह वह टेक्निक है जो याद करने में मदद करती है, ठीक है। इसी को कहते हैं निमोनिक्स। संवेगों के नियमन के लिए नहीं, एक प्रभावशाली ये सब नहीं होगा। सत्ताईस देखिए, अनुज कक्षा तीन को पर्यावरण अध्ययन पढ़ाता है। वह हमेशा अपने विद्यार्थियों को किसी विषय से परिचित कराने के एकदम बाद मानस मंथन करवाता है। मानस मंथन कराने से क्या होगा? रट कर सीखना। रट कर सीखने के लिए मानस मंथन किया जाता है? नहीं। दृष्टिकोण जानना, समालोचनात्मक चिंतन और खोजबीन। तो पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा हो जाएगा। दूसरा, तीसरा और चौथा। हालांकि इसका खोजबीन उतना होगा नहीं, इसका जो है ना दृष्टिकोण जानना और समालोचनात्मक चिंता, ये दोनों ही ज्यादा अच्छा ऑप्शन है। मानस मंथन खोजबीन में उतना नहीं होगा, लेकिन इसका आंसर जो है वो CTET ने तीनों दिया है, ठीक है। सभी बच्चे परीक्षाओं में अच्छे अंक लाएं, यह सुनिश्चित करने के लिए बच्चों में असफलता का भय और उपलब्धि का दबाव पैदा नहीं करना चाहिए। बिल्कुल सही बात है। अगर ये होता कि असफलता का भय और ये दबाव देना चाहिए तब ये गड़बड़ हो जाता। दबाव पैदा नहीं करना चाहिए, बिल्कुल नहीं करना चाहिए, ठीक है। अर्थपूर्ण अधिगम हो सके इसके लिए महत्वपूर्ण है कि बच्चे शारीरिक और भावात्मक सुरक्षा महसूस कर सके। बिल्कुल सही बात है, जब बच्चे शारीरिक और भावात्मक सुरक्षा महसूस करेंगे तभी अर्थपूर्ण अधिगम होगा। 29 देखिए, एक विद्यार्थी अलीजा जिसका नियंत्रण केंद्र आंतरिक है, परीक्षा में असफल होने के लिए जिम्मेदार किसे ठहराएगी? जब आंतरिक है तो वो अपने आप को ही ठहराएगी, उसकी योग्यता में कमी दूसरे को नहीं ठहराएगी। एक अध्यापिका चाहती है कि उसके विद्यार्थी आंतरिक रूप से अभिप्रेरित हों, उसे क्या करना चाहिए? उसे कक्षा में प्रतियोगिताओं को प्रोत्साहित करना चाहिए और बच्चों में तुलना करनी चाहिए। तुलना कभी नहीं कराना, ना ही कंपटीशन कराना है। बच्चों में डर और चिंता भी नहीं करना है, भौतिक पुरस्कार भी नहीं देना है, ठीक है। बच्चों में जिज्ञासा प्रोत्साहित करनी चाहिए और सीखने में आनंद को अभिप्रेरित करना चाहिए। आप लोग को तीस में से कितने मार्क्स आए कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। सब अपने अपने मार्क्स बताइए, तीस में से कितने मार्क्स आए हैं कमेंट करके जरूर बताइए। जो नहीं, अगर एक दो गलत भी हुआ है तो उसको देख लीजिएगा उस क्वेश्चन को क्यों क्यों गलत हुआ है, ठीक है, और उसको समझने की कोशिश करिएगा। वीडियो पसंद आ गया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।